कमाल है कमाल हो गया पता नहीं वो कौनका पीज़ा बना रहे है उसे पीज़ा कहते हैं समझे और एक कमाल का पीज़ा सिर्फ इक इटालियन शेफ ही बना सकता है समझे दोस्तों अरे वा बनी तो कमाल लग रहा है सीफू पीज़ा तयार है आखिर ये किस तरह की डिश है जब सीवीड से कुछ बनाते है तब वो ऐसा नहीं लगता है मैंने अभी अभी तो बताया इसे पीज़ा कहते हैं ये तो बहुत टेस्टी लग रहा है सही का मुझे फर्क नहीं कितना टेस्टी है अरे वा इटालियन शेफ कितना अच्छा पीज़ा बनाते हैं हाँ मैं तो और पांच खा सकता था मैं भी जियार तुम का बाई मेरी बात सुनो आज मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है पता है दोस्तों आज मैंने पहली बार पीज़ा खाया है प पहली बार मेरी बात सुनो तुम मुझे एक ऐसा ग्याज़ट दे दो जिसकी मदद से मैं पीज़ा बना सकूँ आज मुझे जितनी खुशी हो रही है मैं चाहता हूँ उसे पूरी दुनिया महसूस करें तो पहले से ही जानते हैं कि पीज़ा बहुत अच्छा होता है मुझे लगता है हम बहुत बड़ी मुसिबत में पढ़ने वाले हैं जैसे हमारा काम पूरा हो जाएगा हम यह से चलेंगे चाहां तुमने अभी कुछ भी तूने ही तो यह कैसा रही को मैं इस खिलोने का क्या करूँगा तुम जानते हो कि मैं खेलने की बात नहीं कर रहा हूँ डोरे मौन अरे मेरी बात तो सुनो पहले अपनी दुकान का नाम तो रखो इस तरह से ठीक है अब इससे नीचे रखना सब लोग पीची हचाओ यह तो कमान है बिल्कुल जैसा मैंने सोचा था जरा देखो तो यह अंदर से भी बहुत सुन्दर है अरे यह तो काभी अच्छा है चीक है तुमारा जो भी मन करे तुमें समान करो वो जहां तो पिज़ा की बात है तो बस इस शेप की बात सुना खोई परिशानी नहीं होगी आप से मिलके खुशी हुई साथ काम करने में मज़ा आएगा मुझे आज बहुत अच्छा लग रहा है मैं ही जियान जियान पिज़ा का मालिक मैं पूरी मेहनत करूंगा उमीद है कि वो संभालेगा अगर उसने अच्छा खाना नहीं बनाया तो मेरे हिसे का भी तुमें खाना पड़ेगा ठीक है डूरी मौन प्रिक्र मत करो चाहे कितना भी बुरा खाना बनाता हो जब तक वो शेप की बात सुन रहा है तब तक वो अच्छा ही खाना बनाएगा ठीक है आप वो पिज़ा चुलें जो आप बनाना चलते हैं सीफूड पिज़ा एक सीफूड पिज़ा ठीक है हम सुन समान तयार चल लेते हैं आप बहुत अच्छा कर रही है ऐसे ही कोशिश करते रहे आपने काफी अच्छा काम किया ठीक है अब मुझे इसे उच्छालना है ना ओ शुरुबात में इस काम में बुश्किल हो सकती है कोई बात नहीं उच्छालता हूँ मुझे अभी भी फिक्र हो रही है क्यों ना हम वहाँ चल कर देखें नो बिटा तुम तो जादा है फिक्र करते हो यह कैसी आवास थी आखिर यह सब हुआ कैसे नहीं यह कहुत से दर्लाग है आप और बंदा लिए अगर मुझे जो चीज़ें पसंद है वो ज्यादा डालता हूँ तो फिर उसका सुआद और अच्छा हो जाएगा अखिर यह हुआ कैसे अब मैं इसमें और ऐसी चीज़े डालूँगा जो मुझे पसंद है मीट और फेश अब देखना मेरा पिज़ Jay कितना अच्छा बनने वाला है सब देखेंगे कितना अच्छा बनने वाला है यह तैयार हो रहा है ये बहुत अच्छे से बेख हो रहा है ये चीज बैंगनी रंग का क्यों हो गया हमें यहां से जल्दी निकलना होगा दोरिमोन अगर हम यहां फच गए तो बहुत बुरा होगा सही वक्स पर आये हो मेरा पहला पिज्जा बिल्कुल तयार हो चुका है मैंने से नम दिया जियान पिज्जा आकर बताओ कैसा बना है वो देखने में तो यह अच्छा है पर अगर हम निका लिया तो यह खत्म होगा कोई बात नहीं दूसरा वाला जल्द ही तयार हो जाएगा तुम आराम से खाओ दोरी मौन क्यों न तुम शुरू करें क्या कहा रहा नो बिटा तो के बास कही गे तुम का न क्या कहा मैं समझ गया क्यों न हम साथ में खाए जियान की पीज़ा बाटी में सबका स्वागत है क्यों है ना हाँ ये तो बहुत ही अच्छा इडिया है तो ठीक है तुम बाकी सब को लेकर यहाँ पर चार बज़े आ जाना मैं तब तक और कई सारे पिज़ा बना लूँगा बच गए तुमने ऐसा बादा क्यों किया क्या सोचा तुमने हाँ पर मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था क्या जियान का बनाया हुआ पीज़ा खाना है चाहे कोई भी सजा देदो नोबिता लेकिन ऐसा मत काओ प्लीज सुन्यों चलो मुझे अपनी जान की फिक्र है प्लीज हमारी मेदद करो प्लीज अरे लुका अरे नहीं ये सब तुमारी गल्दी है नोबिता उन्हें काफी देर हो गई है चार तो कब के बच चुके है पीज़ा ठंडा और खराब हो जाएगा समझ गया चाहे कुछ भी हो जाए मैं आज घर से बाहर नहीं निकलूँगा इस टैन कौन है इंतिजार करने के लिए शुक्रिया ये लीजी आपका पिज़ा अरे नहीं मैंने ओडर नहीं किया है हम कस्टमर के मन की बात जानकर ही डिलिवर करते हैं ये है जियान पिज़ा फिशर्मन स्टाइल अरे नहीं ऐसा मत करो ओ रुको क्योंकि तुम हमारे पहले कस्टमर हो इसलिए मैं तुम्हें ये भी दूँगा ये हमारा स्पेशल आइटम है जियान पिज़ा वुड्समन स्टाइल लेकिन ये तो पीज़ा जैसा लग भी नहीं रहा ये तो सुन्यों की आवास थी कैसा है बताओ अच्छा है न लगता है इसे इतना अच्छा लगा कि ये बेहोश हो गया ऐसी बात है क्या ओ ठीक है अब तुम दोनों बाकी पिज़ास को डिलिवर करो क्या हम ऐसा नहीं कर सकते क्या कहा क्या नहीं कर सकते ठीक है फिर इन्हें गर्मा गरम ही डिलिवर करना मैं जांकर ये बात सबको बताता हूँ क्या कर रही है भाईया पिलकल बाहर में निकरना और घर के पर्दे भी लगा दो इंतजार के लिए शुक्रिया जियान बीज़ा आ गया है खोलिए घर पर कोई है लगता है घर पर कोई नहीं है कुछ तो घर बढ़ है यहाँ पर उसने हमें देख लिया है कोई फाइदा नहीं है हमें हार मान लेनी चाहिए उमीद मत छोड़ो आपर इसे देखो तो टबा चुकोला बंकर इतना बुरा पीज़ा कौन खाना चाहेगा बोलो या तुमने कुछ कहा अरे मैं कहना चाहता था कोई क्यों नहीं खाना चाहेगा कबार पीज़ा ने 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 मेरा मतलब है कमाल पीज़ा उन्हे तो बुरा लग रहा है कि सब ये बीज़ा खाने ही बा रहे है अगर ऐसा है तो जाओ जाकर इन्हें भी डिलेवर कराओ खाने का वक्त लगबग हो गया लगता है जल्दी सब आएंगे अगर कुछ भी बचता है तो वो तुम्हें खाना पड़ेगा अरे नहीं कुछ सब गरो डूरेमान मैं समझ गया इसकी मदद से हमें ऐसे लालची लोगों को ढून पाएंगे जिने सब कुछ चाहिए होता है जल्दी उसे ढून दो ताकि उसे पीज़ा दे सकें कोई फाइदा नहीं और सबस कोई नहीं है तो थोड़ा हो तो धूड़ो डूरेमान अभी भी कुछ नहीं है हर जगा देखिया धोड़ी दुनिया में देखिया कहीं भी नहीं है जाजे टूटा हुआ तो नहीं है चीक है छलो दूर तक देखते है कोई मिला है क्या सच में तो ठीक है शुरू करते है इंतिजार करने के लिए शुक्रिया ये लीजिए जयान पिज़ा क्या आखिर ये सब लोग है कौन ये सब एलियन्स है इंतिजार करने के लिए शुक्रिया जियान पिज्जा गैलक्सी स्टाइल लगता है गेमेज को यह बहुत पसंदा आया है जियान तो अब खुद को सच में अस्वी का शेफ माननी लगीगा तो बताओ यह कैसा है, क्या यह अच्छा है यह बहुत अच्छा है मेरा पिज्जा पूरे युनिवर्स में सबसे अच्छा है